हेलो फ्रेंड लेमेट की नेक्स क्लास में आपका स्वागत है नेक्स कोशिशन है मेरे पास लेमेट एक्स अप्रोच इस तो 4 ठीक है 3- रूट ओवर 5 प्लस X डिवाइड बाइ 1- रूट ओवर 5 माइनस X ठीक है तो देखिए इस में नीवरेटर में बी स्क्वाइड उटाराया और डिनॉअनेटर में भी स्क्वाइड उटाराया मतलब इसके 2 स्क्वाइड रूट यह एक निम्यवरेटर ओपनाjä बनाऋ तो देखिए इसको करते हैं और इसको करने से पहले एक चीज और हम देख लेते हैं अगर मैं x की वेल्व 4 पुट करूं तो 5 प्लस 4 कितना हो जाएगा 9 और 9 का स्क्वाइर रूट 3 तो 3 माइनस 3 0 इसी तरीके से x की वेल्व आप 4 पुट करोगे तो 5 माइनस 4 1 स्क्वाइर रूट ओफ वन इस वन वन माइनस वन फिरो तो फिरो बाई जीरो का फॉर्म है यह ठीके ना तो कैसे करेंगे इसको 3 माइनस रूट ओवर 5 प्लस x होल डिवाइड बैक 1 माइनस रूट ओवर 5 माइनस एक्स इंटू देखें ऐसे डिवाइड का साइन लगाके इंटू फिर डिवाइड का साइन लगाके छोड़ देंगे और इसका रिसलाइडेशन फेक्टर क्या होगा 3 प्लस रूट ओवर 5 प्लस x चीक है ना इसका रिसलाइडेशन फेक्टर बस कौन सा साइन चेंज करना है हमें स्क्वार उटके बाहर वाला numerator में भी multiply किया और denominator में भी multiply करेंगे तो यहां नहीं लिखेंगे इसके निचे थोड़ा सा shift करके लिखेंगे मैंने last question में भी बताया आपको तो यह बताएगा 3 plus root over 5 plus x ठीक है अब यह तो denominator x का visualization factor क्या होगा यह sign नहीं change करना है यह change करना है तो क्या होताएगा 1 plus root over 5 minus x देखें denominator में multiply किया numerator में करेंगे 1 plus root over 5 minus x ऐसा ठीक है अब simple direct में इसको करता हूं limit x approaches to 4 a minus b a plus b a square minus b square ठीक है मतलब 3 का square minus root over 5 plus x का square ठीक है whole divided by नीचे भी देखें थोड़ा सा a minus b a plus b a square मतलब 1 का square minus b square मतलब root over 5 minus x का square ठीक है न इन्टू यह ऐसे ही रहेगा 1 plus root over 5 minus x whole divided by 3 plus root over 5 plus x अब simple है इसको solve कर लेते हैं limit x approaches to 4 3 का square कितना होता है 9 minus यह square से square root को हटा देगा तो कितना हो जाएगा 5 plus x और bracket पे रखना है ध्यान सा because यह minus का sign change करेगा ना भी बाद में sign 1 का square 1 ठीक है minus bracket पे कर रखेंगे square से square root को हटा देगा 5 minus x into 1 plus root over 5 minus x whole divided by 3 plus root over 5 plus x ठीक है चलिए यह पे मैं कफ्ताब कर देता हूं देखें 9 और यह minus sign जब open होगा तो minus का 5 हो जाएगा और यह minus का x हो जाएगा ठीक है ना फिर यह जब यह minus का sign open होगा तो यह minus का 5 और minus minus plus हो जाएगा देखें x approaches to 4 x is supposed to 4 रखने पर 0 बाइज जो लाए तो इसका मतलब x minus 4 इसका factor होगा या तो x square minus 4 square इसका factor होगा ना x is supposed to 4 is squaring on both side x square minus 4 square इसका factor होगा या तो x minus 4 इसका factor होगा तो यहां पे दिखते है क्या है जायर x minus 4 होगा इसका factor वहीं तो problem करा है ना x minus 4 numerator और denominator में अगर cancel हो जाए तो बन जाएगा मारा question limit x approaches to 4 9 minus 5 कितना होता है 4 4 minus x over plus minus minus दिखार रखना है देखिए यहां पे minus का 4 plus x ठीक है इंटू 1 plus root over 5 minus x 4 divided by 3 plus root over 5 plus x ठीक धियान से देखिए जड़ा इसमें ना minus का sign common ले लो आप उपर से बिकास मैंने भी बता है ना x minus 4 इसका factor होगा वैसा लग भी रहागी भी 4 और x आ रहें तो minus का sign जब मैं उपर से common लोगा तो यहां पर आजगा बस यहां से इस वाले brackets है तो यह minus का sign यहां पर है बाहर यह क्या बन जाएगा x कैसा बन जाएगा positive x minus 4 ओवर यह क्या लिखा हूँ है plus का x और minus का 4 इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ है ना आगे यह minus 4 plus x को x minus 4 भी लिख सकता हूँ है x को पहले लिख दिया minus 4 को बाद में लिख दिया into 1 plus root over 5 minus x all divided by 3 plus root over 5 plus x चीक है x minus 4 x minus 4 cancel हो गया now applying limit देखिए x minus 4 इसका vector था x minus 4 स्क्वार नहीं था देखिए x square minus 4 square नहीं था इसका vector अब applying limit तो धियान रखना है यह minus का sign तो ऐसे ही है x की value इतने put करेंगे 4 तो 1 plus root over 5 minus 5 minus 4 x की value 4 divided by इसको bracket में रखना है धियान से होड़ा सा 3 plus root over 5 plus x 5 plus x का मतला 5 plus 5 plus x की जगा 4 minus यह ऐसे ही रहेगा 1 plus 5 minus 4 1 square root of 1 1 तो यह कितना हो जाएगा 1 ठीक है divided by 3 plus 5 plus 4 9 square root of 9 is 3 ठीक है is equals to minus 1 plus 1 2 3 plus 3 6 202 to 3 to 6 minus 1 by 3 यहार बस्दार के हमारा ठीक है यह इस question की limit है चलिए next question देखते हैं जड़ा next question मुझे बोला जा रहा है क्या है next question मेरे पास limit x approaches to 2 limit x approaches to 2 x square minus 4 over root over 3x minus 2 minus root over x plus 2 ठीक है तो चलिए x की value put करके देखते हैं तो क्या हो जाएगा x की value गर में to put करो तो 2 का square minus 2 मतलब 2 का square 4 minus 4 यह तो 0 हो गया नीचे पे देखिए 3 2s are 6 और 6 minus 2 4 तो root 4 minus 2 plus 2 root 4 तो देखिए 4 minus 4 0 root 4 minus root 4 भी 0 तो 0 का है 0 का form है ही question मतलब अब हमें ध्यान से इसमें देखना है देखिए इसमें denominator square उड़ा रहा है ना तो इसका मतलब यहां पर बस एक ही rationalization factor होगा होगी किसका होगा denominator होगा तो चलिए यहां से मैं करना इसको शुरू करता हूँ इसको यहां कर रहा हूँ इसको यहीं कर देता हूँ चलिए अब ध्यान से देखिए इसमें इसमें problem कर रहा होगा x is equals 2, 2 अगर मैं रखा इधर लाया भई या तो x minus 2 numerator और denominator में आया उसका factor होगा उसे हम cancel करेंगी या तो squaring on both side x square minus 2 square x square of course तो 2 square square दन लेंगे मताब x square minus 2 का square मताब x square minus 4 numerator यहा denominator x का minus 4 numerator denominator में problem कर रहा होगा तो ओ ही तो एक number होगा या तो x minus 2 या तो x square minus 4 तो चलिए देखते हैं इसको कौन problem कर रहा है numerator और denominator में तो ऐसे किया हमने into लगा दिया इसको हमने ऐसे ही लिख दिया root over 3x minus 2 minus root over x plus 2 अब last questions में last जो हमने question into की है उसमें कहा था कि numerator denominator दोनों में square root लगा था तो racialization factor numerator का भी बनता था और denominator का भी बनता था अब यहां पे केवल square root आपके पास नहां है denominator ने तो केवल racialization factor किसका बनेंगे है denominator का बनाने का तरीका क्या है कि square root के अंदर का sign हमें नहीं change करना है square root के बाहर जो sign है बहुत है change करना है देखिए अंदर को भी sign तो नहीं change क्या है ने ठीक है तो root over 3x minus 2 plus root over x plus 2 ठीक है as equals to limit x approaches to 2 यह कितना हो जाएगा उपर x square minus 4 ठीक है और यह हो गया root over 3x minus 2 plus root over x plus 2 यह ऐसे ही रहेगा और अगर हम ध्यान से देखें denominator में तो root 3x minus 2 is behaving like a यह a जैसा behave कर रहा है यह b जैसा behave कर रहा है यह एजैसा behave कर रहा है root 3x minus 2 और root over x plus 2 b जैसा behave कर रहा है तो क्या बनेगा A minus B A plus B A square minus B square अगल root over 3X minus 2 A square minus B square root over X plus 2 ka square ठीक है ना? ये फामला कम किया A minus B plus B B square minus B square is equals to limit X approaches to 2 X square minus 4 root over 3X minus 2 plus root over X plus 2 whole divided by कितना हो जाएगा ये? देखिए ये square इस square root को हटा देगा bracket में रखना है आपको ध्यान रखना है थोड़ा सबएगे आदत आप रख लो नहीं तो problem हो जाएगी कशा कभी-कभी आगे minus लगा होता है ना? तो sign change कर देता है minus A square इस square root को हटा देगा तो कितना हो जाएगा? X plus 2 is equals 2 limit X approaches to 2 X square minus 4 ऐसे ही रहेगा और root over 3X minus 2 plus root over X plus 2 whole divided by 3X minus 2 ऐसे ही रहेगा इसका हम bracket हटाएंगे करेकर बेकोज आगे कोई minus तो है नहीं जो उसका sign change करेगा बट यहाँ पे minus का sign की help से जब इस bracket को open करेंगे तो minus plus minus X minus plus minus 2 ऐसा हो जाएगा ठीक है ना? चलिए देखते हम यह क्या बनेगा हमारा is equals to limit X approaches to 4 X square minus 2 ऐसे ही रहने देखता हूं मैं ऐसे और मेरा हो गया दूसरे packet में root over 3X minus 2 plus root over X plus 2 whole divided by 3X minus X 2X और minus 2 और minus 2 minus minus plus sin लगेगा minus का तो minus 2 minus 2 minus 4 ठीक है? अच्छा is equals to limit अब ध्यान से देखें मैंने आपको क्या बोला था? भई याँ तो X minus 2 इसका factor होगा numerator denominator का और याँ आपको X square minus 4 होगा तो यहाँ पे X square minus 4 तो numerator में नहीं आप आ रहे है X square का डम ही नहीं है ना तो इसका मतलब है कि X minus 2 होने की समभव ना है X minus 2 शायद हो हाँ हो सकता है कैसे? X square minus 2 4 को आपको लिख सकते हो 2 का square ठीक है? और बच के आगे आपके पास root over 3X minus 2 plus root over X plus 2 divided by 2X minus 4 में से आप 2 कॉमन ले ले लोगे तो क्या हो जाएगा? X minus 4 अब ध्यान से दिखें X square minus 2 square कौन से फॉर्मुला लगे गा? A square minus B square A plus B into A minus B अच्छा सौरी यह नीचे देखिए थोड़ा सा 2 कॉमन ले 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 X minus 2 ले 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 A square minus B square क्या हो जाएगा? A plus B into A minus B मतलब A की जगा कौन? X X plus 2 into X minus 2 A square minus B square A plus B A minus B और यह ऐसे ही रहेगा root 3X minus 2 plus root over X plus 2 चेक है? whole divided by 2 over X minus 2 तो देखिए X minus 2 X minus 2 तो गैंसल होगे जोगी प्रॉब्लम कर रहा था limit मेरी से बलती से change होगी है sorry X approaches to 2 होगा है यहाँ पर चिक है? X approaches to 2 होगा चलिए अगर limit अप्लाइं कर देते हैं कोई problem तो है नहीं because X minus 2 हट चुगा है तो X की value to put करेंगे 2 plus 2 और root over 3 into 2 6 minus 2 plus 2 plus 2 4 चिक है नीचे क्या बचुड़ रहा है 2 2 plus 2 4 into 6 minus 2 root 4 plus root 4 over 2 is equals to 4 into root 4 कितना होगा है? 2 plus root 4 2 divided by 2 is equals to 4 into 2 plus 2 4 over 2 2 1 जाद 2 2 2 जाद 4 2 4 जा 8 ठीक है? तो इस question का answer जोगे हो 8 है limit approach limit X approaches to 2 of this function is 8 चलिए next question देखते है जरा next question है मेरे पास limit X approaches to 1 ये side में लिखा हाँ आप देख सकते हो limit X approaches to 1 2 X minus 3 in the bracket root X minus 1 over 2 X square plus X minus 3 तो इस question को चलिए बनाते हैं देखते हैं यहाँ पे इस question में अगर मैं X की value 1 put करता हूँ तो 2 into 1 2 minus 3 minus 1 और root over 1 minus 1 0 over 2 X square मतलब 2 into 1 का square 2 plus 1 X की value बैं पूट कर रहा हूँ 1 minus 3 तो 0 into minus 1 0 by 2 plus 1 3 3 minus 3 0 by 0 का form आ रहा है मतलब इस question को मझे direct substitution से मैं नहीं solve कर सकता हूँ तो इसको देखे कैसे solve करेंगे और solve करने से पहले नहीं फ़रोसा ये भी सोच सकता हूँ कि वही X approaches to 1 है मतलब X approaches to 1 मतलब X is equals to 1 रखने पर ही problem हो रही थी नहीं इस question में 0 by 0 का form आ रहा था तो इसका मतलब X minus 1 इसका factor होगा numerator और denominator दोनों में आ रहा होगा तो चली देखते हैं किस तरीके सा रहा हो तो limit X approaches to 1 अच्छा एक चीज़ और इसके numerator में root वाला term है ना इसको आप ध्यान से देखिए इसके numerator में root वाला term है मतलब इसका मुझे recalination factor बनाना पड़ेगा तो ये और ये तो ऐसे ही रहेंगे मतलब 2X minus 3 over 2X square plus X minus 3 तो ऐसे ही रहेगा और इसका जो इसको थोड़ा सा side में लिखना हूं तो root over X minus 1 ब्रैकिक में बंद करना है इसके numerator से और इसके denominator सोरी इसके recalination factor से numerator में और denominator में दोनों में हम multiply करेंगे तो ये दिखिए root over constant change करना है ये वाला ये इसका recalination factor बन जाएगा तो numerator में और denominator में मैंने multiply किया तो इसको थोड़ा सा यहां पर लेखने हैं अगर हम तो कोई problem नहीं होगी थोड़ा सा इदर मैंने shift कर लिए तो क्या हो जाएगा root over X plus 1 अब ये into के sin में हटा देते हैं तो कुछ इस तरीके का ये बनेगा ये multiply है आपस में ठीक अब यह हो जाएगा limit X approaches to 1 ठीक है 2X minus 3 2X minus 3 और यहां पर देखें A minus 1 into A plus B A square minus B square अगला root X chi square minus 1 chi square whole divided by ध्यान से देखें अगर root X का square X होगा और 1 का square 1 तो ये X minus 1 आ रहा है अदर नीचे भी मुझे X minus 1 मिलना चाहिए तब ही तो क्यांसल होगा ना X minus 1 जो problem कर रहा है तो देखें यहां से तो X minus 1 मिलनी सकता है इसको मैं ऐसे ही लिख दूँगा ये जो आपका quadratic polynomial है 2X square plus X minus 3 अगर इसको मैं इसको मैं splitting the middle term से इसका factor बना लेता हूँ तो वहाँ पे शायद मुझे X minus 1 मिल जाएगा तो देखें लास्ट वरे नमबर को आगे वाज़े नमबर से multiply किया साइन के साथ minus 3 into 2 कितना हो जाएगा minus 6 minus 6 X square को ऐसे दो parts में break करिए कि addition या subtraction पर plus X आए but multiply करने पर minus X square आए तो क्या हो गया 3X और 2X minus 3X minus 2X तो देखें जे 3X minus 2X कितना होता है X और 3X into minus 2X कितना होता है plus minus minus 3 to just 6X square बल्कुल ठीक है multiply करने पर वही आ रहा है जो पीछे वाले को आगे वाले से multiply करने पर आया था और इनको addition या subtraction करने पर 3X minus 2X X आ रहा है मतलब वही आ रहा है जो middle term में आ रहा है तो इसका मतलब limit X approaches to 1 2X minus 3 देखें 2X minus 3 से मुझे कोई problem नहीं है root over X plus 1 से मुझे कोई problem नहीं है मेरे को किसी तरीके से किसे खुझना है मुझे X minus 1 चाहिए वो मुझे यहां से मिल रहा है रहा है root over X square का जो solution होगा वो solve पर की रहा है यह square से square root को हटा देगा तो X minus 1 होगा over और यह भी मेरे को कोई problem नहीं कर रहा है और plus X को plus X को क्या लिख सकते हो प्लस X को 3X minus 2X तो लिख दिया मैंने 3X minus 2X minus 3 ठीक है यह curly braces में मैंने रखा है यह normal में आप रब्दो कोई problem नहीं है अभी ठीक है is equals to limit X approaches to 1 इधर मैं थोड़ा सा कर दे रहा हूँ 2X minus कितना है 2X minus 3 है ठीक है X minus 1 है यही problem करना है वे दिखिए 1 minus अगर X की वेलों में पूट कर दो न तो 1 minus 1 0 यही तो 0 ला रहा है मतलब इसको ही तो हटाना है तो मतलब इसी का एक friend मतलब X minus 1 नीचे घहीं पर मिलेगा मुझे यहां से हांता क्या common आ रहा है X तो मैंने common निकाल लिया X क्या बच गया? 2 और 1 X बच गया? प्लस X चला गया तो 2X plus 3 यह दिखिए दूसरे bracket में भी क्या आना चाहिए? 2X plus 3 2X कैसा होना चाहिए? यह positive का लेकिन यहां कैसा है? negative का? देखिए 3 यहां कैसा है? positive का यहां कैसा है? negative का मतलब 1 common नहीं होगा minus 1 common होगा तो क्या होजएगा bracket में? 2X plus 3 चिके? whole divided by root X plus 1 अच्छा यह कर लिए इस यहां से हां था इस पूरे के लिए यहां पे मैंने ऐसे घर के close कर दिया यहां से यहां तक यहां से यहां तक क्या कमाना आएगा? 2X plus 3 तो is equals to limit X approaches to 1 2X minus 3 X minus 1 whole divided by 2X plus 3 आगया बाहर 2X plus 3 आगया बाहर तो कर लिए बेसेस में क्या बच्छा है? X यहां पे बच्छा यह minus लगा होगा है लगा दिया यह 1 यहां पे बच्छा ठीक है? और root X plus 1 पीछे बच्छा हूआ है उससे ताम में को problem भी नहीं है अब इस curly braces को मैं normal braces में भी change कर सकता हूँ X minus 1 से X minus 1 cancel होगया now applying limit limit अगर मैं apply कर दूँ X के value कितनी put करूँगा? तो क्या हो जाएगा? 2 into X 1 2 into 1 minus 3 over 2 into 1 plus 3 2 into 1 plus 3 into root X मतलब root 1 plus 1 is equals to 2 अज़ट 2 minus 3 over 2 अज़ट 2 plus 3 root 1 1 ही होता है और 1 पीछे रिखा हूए है 2 minus 3 minus 1 plus minus minus आई लगा माइनस का 2 plus 3 5 into 2 plus 2 2 is equals to minus 1 by 5 2s are 10 minus 1 by 10 is the answer of this question ठीक है? next question के साथ मैं एंगली क्लास में मिलूँगा कुछ special type के questions होंगे उसमें मैं आपको 4-5 question कराऊँगा उसमें क्या होगा? limit X approaches to root root over any number होता है na root आजाता है उस number बे तब हम कैसे करते हैं ठीक है? उसको हम देखें इंगली क्लास में को हम पंगली को надо हो साथ है ज़ती है